नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंडी खतियानी मोर्चा 2024 में लड़ेगी चुनाव। रविवार को Ranchi के मोराबादी में Jharkhand खतियान मोर्चा के द्वारा प्रेस वार्ता आयोजित की गई, जिसमें Jharkhand खतियान मोर्चा के प्रमंडलीय संयोजक इमाम सफ़ी, सुबोध दांगी, प्रदीप महतो, ललित महतो, अमर कुमार महतो ने प्रेस को संबोधित करते हुए कहा है कि Jharkhand खतियान मोर्चा Jharkhand का नया संगठन है, जो 2024 में लोकसभा और विधानसभा चुनाव लड़ेगी। उम्मीदवारों को उचित प्रशिक्षण दिलाया जाएगा। प्रशिक्षण कार्यक्रम जुलाई माह जमशेदपुर से प्रारंभ होगी, जिसमें भाषा, खतियान महत्वपूर्ण जानकारी दी जाएगी। मोर्चा की स्थापना पूर्व विधायक सूर्य सिंह बेसरा के नेतृत्व में किया गया है। Jharkhand खतियान मोर्चा Jharkhand के तमाम आंदोलनकारी आंदोलनकारी संगठनों को शामिल करने का काम करेगी। प्रमंडलीय व जिला स्तरीय संयोजक का गठन हो चुका है। बहुत जल्द प्रखंड स्तरीय भी होगा। वहीं पंचायत स्तरीय संगठन का विस्तार किया जाएगा। झारखंडी खतियान मोर्चा सामूहिक चिंतन, सामूहिक निर्णय से Jharkhand का नव निर्माण करेगी। Jharkhand में खतियान आधारित स्थानीय नीति, नियोजन नीति, शिक्षा नीति, चिकित्सा नीति, उद्योग नीति और भ्रष्टाचार के विरुद्ध काम करेगी। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में खतियानधारी आंदोलनकारी को जोड़ने का काम करेगी। उड़ीसा ट्रेन हादसे में Jharkhand के 60 लोग घायल, तीन की मौत। उड़ीसा के बालासोर में 2 जून को हुए भीषण रेल दुर्घटना में अब तक Jharkhand के तीन लोगों की मौत की पुष्टि हुई है। इसमें दो लोगों की पहचान कर ली गई है, जबकि एक शव का अभी तक शिनाख्त नहीं हो पाई है। वहीं इस हादसे में Jharkhand के इकसठ घायलों की पहचान की गई। हालांकि मृतकों और घायलों की संख्या बढ़ सकती है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश पर श्रम सचिव राजेश शर्मा के नेतृत्व में अधिकारियों और चिकित्सकों की टीम ने रविवार को बालासोर में घटनास्थल का जायजा लिया और इस हादसे में Jharkhand के पीड़ितों से मुलाकात कर पूरी जानकारी ली। मिली जानकारी के अनुसार इस दुर्घटना में Jharkhand के तीन लोगों की दुखद मौत हो गई है, जबकि इकसठ लोग घायल हुए हैं। कुछ लोगों के मोबाइल नंबर मिसिंग है, जिनका सत्यापन किया जा रहा है। बताया जाता है कि घायलों में अधिसंख्य संताल प्रमंडल के हैं। वहीं बालासोर गई टीम में Ranchi के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा, Ranchi सदर अस्पताल के surgeon doctor Ajit Kumar, Jharkhand control room के पदाधिकारी और चिकित्सा शामिल हैं। Jharkhand बोर्ड कक्षा ग्यारहवीं का रिजल्ट 10 जून तक। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने आठवीं बोर्ड की परीक्षा रिजल्ट शनिवार 3 जून को जारी कर दिया है। अब छात्रों को ग्यारहवीं के रिजल्ट का इंतजार है। ऐसे में Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जल्द ही Jharkhand ग्यारहवीं कक्षा के रिजल्ट 2023 के लिए रिलीज की तारीख और समय की पुष्टि करने जा रही है। जिन छात्रों ने इस साल अपनी जैक कक्षा ग्यारहवीं की परीक्षा दी है, वे अब जैक ग्यारहवीं के रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं, जिनकी उम्मीद की जा रही है। बताया जा रहा है कि जून 2023 के पहले सप्ताह में या फिर 10 जून तक रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा।
Jharkhand में कुपोषित बच्चों का आंकड़ा 32 प्रतिशत के पार। रिम्स में स्थापित स्टेट सेंटर ऑफ एक्सीलेंस द्वारा गंभीर कुपोषण पर आयोजित राज्य स्तरीय कार्यशाला में रविवार को शिशुओं में कुपोषण की मुख्य वजहों पर विस्तार से जानकारी दी गई। कार्यशाला में शामिल वरिष्ठ डॉक्टरों का मानना था कि शिशुओं में कुपोषण का मुख्य कारण उन्हें छह महीने तक स्तनपान न कराना है। शिशु रोग विशेषज्ञों ने बताया है कि Jharkhand के आंकड़ों से पता चलता है कि छह महीने से कम की उम्र में शिशुओं में वेस्टिंग और ग्रोथ फेल्योर का प्रसार सबसे अधिक है, जो 32 प्रतिशत तक है। स्वास्थ्य सेवाओं के मुख्य निदेशक वीरेंद्र प्रताप सिंह ने बताया है कि सरकार के केंद्रीय प्रयासों से तीव्र कुपोषण वाले बच्चों के अनुपात को 2015-16 में 29 प्रतिशत से 2019-21 में 22 प्रतिशत तक लाने में सफलता मिली है। उड़ीसा ट्रेन हादसा 250 शवों की पहचान के लिए गांव-गांव भेजी जाएगी मृतकों की तस्वीर। उड़ीसा ट्रेन हादसे की चपेट में आए Jharkhand वासियों की मदद के लिए मुख्यमंत्री Hemant सोरेन के निर्देश पर Ranchi के उपायुक्त के नेतृत्व में गठित टीम बालासोर पहुँची हुई है। उपायुक्त डॉक्टर राहुल कुमार के नेतृत्व में गठित टीम जब बालासोर मेडिकल कॉलेज पहुँची तो छत विछत शवों की हालात देखकर टीम के सभी सदस्य सिहर गए। Ranchi उपायुक्त डॉक्टर राहुल कुमार सिन्हा ने बताया कि शवों की हालात ऐसी है कि उनकी पहचान करना मुश्किल हो रही है। उन्होंने ऐसी हृदय विदारक दुर्घटना पहले नहीं देखी थी। शवों को देख सभी अधिकारियों की आँखें नम हो गई। इस बीच बालासोर जिला प्रशासन ने Jharkhand से गई टीम को 250 शवों की सूची सौंपी है। इसमें हर शव का एक एक फोटो भी शामिल है। यहाँ से गई टीम के सामने अब शवों की पहचान करना एक बड़ी समस्या उभर कर सामने आ रही है। आईटीआई में प्रशिक्षण अधिकारियों की नियुक्ति के लिए निकली वैकेंसी। राज्य के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में प्रशिक्षण अधिकारियों की नियुक्ति के लिए तीसरी बार प्रक्रिया शुरू की गई है। श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग की अनुशंसा पर Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने कुल 930 पदों पर नियुक्ति के लिए आयोजित होने वाली Jharkhand औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी प्रतियोगिता परीक्षा 2023 को लेकर रविवार को सूचना जारी कर दी। इसमें 904 नियमित और 26 बैकलॉग पद शामिल हैं। दोनों श्रेणी के पदों के लिए अलग अलग विज्ञापन जारी किया गया है। कुल सैंतीस ट्रेडों में प्रशिक्षण अधिकारियों की नियुक्ति होगी। बता दें, इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 23 जून से 22 जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन भरे जाएँगे। Ranchi के बिरसा मुंडा पार्क में भाजपा का विकास तीर्थ कार्यक्रम। रविवार को भारतीय जनता पार्टी ने विकास तीर्थ कार्यक्रम के तहत भगवान बिरसा मुंडा पार्क एवं संग्रहालय में अपने कार्यकर्ताओं के साथ बैठक की। बैठक में मुख्य अतिथि के रूप में राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश, राज्य के पूर्व मंत्री सह विधायक सीपी सिंह, भाजपा के वरिष्ठ नेता के के गुप्ता सहित कई कार्यकर्ता मौजूद रहे।
बता दें, विकास तीर्थ कार्यक्रम में कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए राज्यसभा सांसद सह प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि भगवान बिरसा मुंडा का यह शहीद स्मारक सवा तीन करोड़ जनता के लिए तीर्थ स्थल के समान है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन में भाजपा के डबल इंजन की सरकार ने इसे विकसित करने का काम किया था। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार ने भगवान बिरसा मुंडा के शहादत स्थल को ही विकसित नहीं किया, बल्कि उनकी जन्मतिथि को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाकर पूरी दुनिया को Jharkhand का गौरव बढ़ाया। Ranchi में पंद्रह जुआरी गिरफ्तार, चार लाख नकद बरामद। राजधानी Ranchi के इटकी थाना क्षेत्र के इटकी मोड़ के पास जुआ अड्डा पर शनिवार की रात पुलिस ने छापेमारी कर पंद्रह जुआरियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने आरोपियों के पास से चार लाख से ज़्यादा नकदी भी बरामद की है। इसके अलावा पुलिस ने एक दर्जन से अधिक वाहनों को भी जब्त किया है। पुलिस ने आरोपियों से पूछताछ के बाद मामला दर्ज कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया। बता दें, मामले में इटकी के स्थानीय लोग लगातार पुलिस से शिकायत कर रहे थे। लोगों की शिकायत पर पुलिस ने गुप्त सूचना पर छापेमारी कर यह सफलता हासिल की है। राज्यपाल का नशा मुक्त समाज के निर्माण पर जोर। राजधानी Ranchi के हरमू रोड स्थित प्रजापिता ब्रह्म कुमारी ईश्वरी विश्वविद्यालय द्वारा आयोजित नशा मुक्ति अभियान में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने शिरकत की। इस मौके पर राज्यपाल ने कहा है कि इस अभियान की सफलता अकेले सिर्फ एक संगठन की जिम्मेदारी पर नहीं, इसके लिए समाज के सभी सदस्यों के सामूहिक प्रयास एवं सहयोग करने की जरूरत है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि नशाखोरी आधुनिक समाज की सबसे ज्वलंत समस्याओं में से एक है। कई मायनों में यह लाइलाज बीमारियों से भी अधिक खतरनाक है। नशीली दवाओं के सेवन से उनका जीवन तो बर्बाद होता ही है, उनके परिवार को भी बहुत पीड़ा का सामना करना पड़ता है। पलामू में पिंक बस के बाद पुरुषों के लिए ब्लू सिटी बस सेवा। नगर निगम क्षेत्र में सोमवार से पुरुषों के लिए ब्लू सिटी बस की सेवा आरंभ की जा रही है। इससे सीधे तौर पर छात्र, दैनिक कर्मी, बुजुर्गों व अन्य लोगों को फायदा मिलेगा। यह जानकारी निवर्तमान महापौर अरुण शंकर ने दी है। ब्लू बस परिचालन पर खुशी जाहिर करते हुए उन्होंने कहा कि पूर्व में महिलाओं, छात्रों व दैनिक मजदूरी करने वाली महिलाओं के लिए Jharkhand में सबसे सस्ते दर पाँच रुपये में पिंक सिटी बस का परिचालन आरंभ कराया गया था।